हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है निखिल और मैं आज फिर से आप सब लोग बीच एक नए वीडियो के साथ आया हूं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे एक नई जॉब वैकेंसी के बारे में। तो आप लोग क्या करना है, वीडियो को कंप्लीट देखना है बिना स्किप किए हुए, और साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। तो चलिए दोस्तों बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। तो एक बार फिर से मैं आप सभी लोग का तहे दिल से स्वागत करना चाहता हूं हमारे स्टडी चैनल में। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को बताता हूं आज की वैकेंसी के बारे में। तो ये वैकेंसी जो है एचपीसीएल के द्वारा निकाला गया है। और साथ ही साथ मैं इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो जो लोग भी BE, B-Tech, MSC और अगर आपने डिप्लोमा किया है इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इंस्ट्रूमेंटेशन, इन सभी से अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आप इसमें बिल्कुल भी एलिजिबल हो। और साथ ही साथ मैं इसमें सैलरी की बात करूँ तो जो इसमें आपका पे स्केल आपको मिलेगा वो छब्बीस हज़ार से लेके छिहत्तर हज़ार के बीच में आपको सैलरी मिलेगा। और मैं आप लोगों को अप्रॉक्स बता दूं तो इसमें जो अप्रॉक्स आप लोगों का पचपन हज़ार सैलरी आपको मिनिमम मिलने वाला है। तो आप लोगों को मैं बता दूं तो जॉब जो है बहुत अच्छी जॉब है, जो लोग भी एलिजिबल हो आप लोग इसमें जल्दी से जल्दी अप्लाई करो। और मैं आप लोगों को बता दूं तो ये जो जॉब है पीएसयू लेवल का जॉब है, तो आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करना है। तो चलिए मैं आप लोगों को अब नोटिफिकेशन के माध्यम से बताता हूं कि कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर होंगे, इन सभी चीज़ को हम लोग फुल डिटेल में जानते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग डिस्प्ले पे देख पा रहे होंगे, यहाँ हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है, जो कि यहाँ पे आपका जो लोकेशन होने वाला है मालकापुरम विशाखापट्टनम में आता है, जो कि आपका स्टेट जो है आंध्र प्रदेश के अंदर ये आता है। तो ये आप अपने यहाँ पे देख सकते हो। और हिंदुस्तान पेट्रोलियम के यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कुछ यहाँ पे इन्होंने नोटिस दिया है, तो ये सब आपको पढ़ लेना है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे जो इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन जो डेट जो है शुरू हो चुका है, बाईस तारीख से ये जो है एप्लीकेशन शुरू हो चुका है और इसका जो लास्ट डेट होने वाला है इक्कीस पाँच दो हज़ार बाईस तक है। तो इसका जो टाइम है थोड़ा अभी है टाइम, लेकिन आप लोगों को क्या करना है, जल्दी से जल्दी इसमें अप्लाई करना है। इसमें नंबर ऑफ़ सीट भी जो है बहुत अच्छी सीट है, तो आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करना है। तो दोस्तों यहाँ पे जो पहला पोस्ट आता है वो ऑपरेशन टेक्नीशियन का पोस्ट आता है, यहाँ पे देख सकते हो। इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है, इसमें अगर आपने डिप्लोमा किया है केमिकल इंजीनियरिंग से तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी की मैं बात करूँ तो इसमें जो नंबर ऑफ वैकेंसी है 94 वैकेंसी है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पे सीट जो है अच्छी खासी सीट है, तो आप लोगों को तो इसमें अप्लाई ज़रूर से ज़रूर करना है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो फिर सेकंड पे बॉयलर टेक्नीशियन का यहाँ पे देख सकते हो पोस्ट है। अगर आपने डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियरिंग से किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। इसमें नंबर ऑफ सीट की मैं बात करूँ तो इसमें जो नंबर ऑफ सीट है अट्ठारह सीट यहाँ पे है टोटल। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो थर्ड नंबर पे जो है यहाँ पे मेंटेनेंस टेक्नीशियन का है, जो कि मैकेनिकल वालों के लिए ही है। जो लोग भी डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियरिंग से किया हो वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हो। इसमें नंबर ऑफ सीट की मैं बात करूँ तो इसमें नंबर ऑफ जो सीट है चौदह सीट है। फिर लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि मेंटेनेंस टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल वालों के लिए है। तो अगर आपने डिप्लोमा किया है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। इसमें नंबर ऑफ जो सीट है सत्रह सीट है यहाँ पे। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आगे आप लोग देख सकते हो कि मेंटेनेंस टेक्नीशियन का पोस्ट है इंस्ट्रूमेंटेशन से। अगर आपने डिप्लोमा किया है इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग से तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। और इसमें नंबर ऑफ सीट जो है नौ सीट यहाँ पे दिया गया है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे जो अगला पोस्ट है लैब असिस्ट का है। तो यहाँ पे जो इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा गया है, इसमें अगर आपने BSc math physics and chemistry से किया है, अगर आपका उसमें सिक्सटी परसेंट मार्क्स है तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी जो है यहाँ पे सोलह रखी गई है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो junior fire and safety inspector का यहाँ पे पोस्ट निकाला गया है। और इसमें जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा गया है, अगर आपने ग्रेजुएट किया है साइंस से और आपका उसमें फोर्टी परसेंट मार्क्स है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो इसमें जो नंबर ऑफ सीट जो रखा गया है यहाँ पे अठारह सीट रखा गया है। और टोटल जो यहाँ पे सीट है वन एटी सिक्स सीट यहाँ पे। जो लोग भी ऑपरेशन टेक्नीशियन में अप्लाई करोगे उसमें अगर क्वालिफाई हो जाओगे तो उसमें यही सब काम आपको करना होगा। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे इधर साइड में दिया गया है। फिर यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि बॉयलर टेक्नीशियन का ये काम रहेगा और मेंटेनेंस टेक्नीशियन मैकेनिकल वालों के लिए ये काम रहेगा। और फिर यहाँ पे इलेक्ट्रिकल वालों के लिए ये काम रहेगा। और फिर यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेंटेनेंस टेक्नीशियन इंस्ट्रूमेंटेशन वालों के लिए ये काम यहाँ पे होने वाला है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो लैब असिस्ट का यहाँ पे ये काम होने वाला है और junior fire and safety inspector का ये सब काम होने वाला है। तो ये सब चीज़ आपको देख लेना है। नोटिफिकेशन का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आपको सिंपली से जाके वहाँ से डाउनलोड करके एक बार अपने से नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ लेना है। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को अप्लाई करने का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप लोग डायरेक्ट उस लिंक पे क्लिक करना और वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बता दिया है कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन उसके साथ ही आया था, तो ये सब चीज़ जो है यहाँ पे आप लोग अपने से देख लेना। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे कुछ ये सब दिया गया है कि आपको इसमें सैलरी कितना मिलने वाला है। यहाँ पे देख सकते हैं कि Basic Pay जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बता दिया छब्बीस हज़ार से लेके छिहत्तर हज़ार तक मिलने वाला है, जो कि मिनिमम आपका सैलरी पचपन हज़ार यहाँ पे मिलने वाला है, जैसा कि मैंने आपको बताया भी था। फिर यहाँ पे एज रिलैक्सेशन दिया कहते हैं, तो ये सब आपको अपने से पढ़ लेना है। जिस जो भी जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो उनका यहाँ पे एज रिलैक्सेशन दिया गया है। फिर मैं आप लोगों को बता दूँ तो आप लोगों को अप्लाई कैसे करना है, यहाँ पे देख सकते हो कि सारे स्टेप इन्होंने मेंशन कर दिया है कि पहले आपको इस वाले वेबसाइट पे जाके वहाँ पे कैरियर में जाके जॉब ओपनिंग में जाके वहाँ से आपको डायरेक्ट अप्लाई करना है। और यहाँ पे देख सकते हो कि जैसा कि मैंने आपको बताया कि ऑनलाइन एप्लीकेशन का जो डेट है 22 तारीख से शुरू हो चुका है और इसका लास्ट डेट जो है 21 तारीख नेक्स्ट मंथ वाला 21 तारीख तक आपका टाइम है। और, और फिर इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है कि जो भी आपका फ़ोटो होगा वो लेटेस्ट होना चाहिए, फ़ोटो 200 के बी से ज़्यादा आपका फ़ोटो नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो भी फ़ोटो और आपका सिग्नेचर होगा वो ऑनलाइन थ्रू आपका वहाँ पे सबमिट होगा, यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया है। तो ये सब चीज़ यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया है, तो ये आपको अच्छे से पढ़ लेना है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बता दूँ तो जो लोग भी U R, O B C, E W S candidate हो उनका जो यहाँ पे फ़ी लगने वाला है पाँच सौ नब्बे रुपया यहाँ पे लगने वाला है, प्लस में पेमेंट गेटवे चार्ज जो होगा कुछ लगेगा, और उसके साथ साथ आपको अठारह परसेंट जी एस टी भी इसमें लगने वाला है। और साथ ही साथ जो लोग भी एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हो उनका यहाँ पे कोई भी फ़ी नहीं लगने वाला है, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे मोड ऑफ जो पेमेंट होगा वो ऑनलाइन होगा, तो ये सब चीज़ आपको अपने से पढ़ लेना है। और सिलेक्शन यहाँ पे मेथड जो है आपका सी बी टी टेस्ट यहाँ पे लिया जाएगा, उसी के आधार पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। तो बहुत ही अच्छी जॉब है और इसमें मात्र आपका एक ही एग्ज़ाम होने वाला है, तो आप लोगों को इसमें ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करना है। जो कि यहाँ पे आप लोग देख भी सकते हो कि बाईस सिटी जो है टेस्ट के लिए मिल रहा है एच पी सी एल के लिए, तो इसमें ज़रूर से ज़रूर आपको अप्लाई करना है। फिर यहाँ पे फिजिकल और मेडिकल फिटनेस यहाँ पे बोला गया है, तो ये सब आपको अपने से बनवा लेना है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शन कुछ दिया गया है कि यहाँ पे जो इंडिया से बिलोंग करते हो वही लोग अप्लाई कर सकते हो। तो ये सब चीज़ जो है आपको अपने से पढ़ लेना है, जो भी चीज़ यहाँ पे दिया गया है यह सब चीज़ पढ़ लेना है, क्योंकि मैंने आपको मेन चीज़ जो भी था वो आपको मैंने बता दिया है। फिर लोग आगे बढ़ते हैं तो ये सब जितने भी चीज़ दिया गया है ये सब चीज़ आपको अपने से पढ़ लेना है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो एच पी सी एल का क्लोजिंग एप्लीकेशन जैसा कि मैंने आपको बता दिया इक्कीस पाँच है, तो फिर ये सब चीज़ है से यहाँ से आप देख सकते हो। तो दोस्तों आई होप आप लोगों को जो भी मैंने नोटिफिकेशन के माध्यम से बताया वो क्लियर हो गया होगा। अगर इस जॉब से रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हो। और दोस्तों साथ ही साथ अगर हमारे एस टी डी पी चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ बेल आइकन के घंटे को भी दबा लो ताकि आपको नई टेक्निकल और नॉन टेक्निकल से रिलेटेड सभी वीडियो की अपडेट आपके मोबाइल पर जल्द से जल्द मिल सके। तो दोस्तों अभी तक अगर आपने टी डी पी के सोशल मीडिया को फॉलो नहीं किया तो उसको जरूर जाके फॉलो करो। डिस्क्रिप्शन में मैंने सभी का लिंक दे दिया है, तो आपको ज़रूर जाके फॉलो एवं ज्वाइन करना है, क्योंकि मैं वहाँ पे सबसे पहले अपडेट देते रहता हूँ। तो और दोस्तों साथ ही साथ हमारे इस टी डी पी चैनल पे Autocad का सीरीज चलाया जाता है, तो अगर आप उसका भी वीडियो देखना चाहते हो तो आप हमारे इस चैनल से ज़रूर से ज़रूर जुड़ो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त चाहते हैं, स्वस्थ रहें, अपने और अपने परिवार का ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखें। So thank you so much दोस्तों।